जय माता दी। नवरात्र में माता रानी से जो भी मांगा जाता है, कहते हैं अपने भक्तों को वो जरूर देती हैं। और माता रानी से पूरे सच्चे दिल से जो भी मनोकामना मांगी हो वह पूरी ना हो, ऐसी हो ही नहीं सकती। प्राचीन मान्यताओं के बारे में बात करें तो नवरात्र में यह नौ दिन हम माता के सारे स्वरूपों की पूजा करते हैं। आराधना करने से जीवन में रिद्धि सिद्धि, मान सम्मान और सुख शांति का योग बनता है। यानी जीवन में आपके तमाम ग्रह जो अशुभ प्रभाव दे रहे हैं वो भी शुभ प्रभाव देने लगेंगे और तमाम ग्रह आपके ही हिसाब से चलेंगे। आप जैसा चाहेंगे जीवन में वैसा ही होगा। हमारे हिंदू धर्म के हिसाब से माना जाता है कि दुर्गा आदि शक्ति है और वह हिंदू धर्म में इस नाम से ही प्रसिद्ध है। और आपको तो पता ही है, ये जो नवरात्र है, पहला दिन, प्रथम दिन Navratri का, यहाँ से हम हिंदुओं का नया साल शुरू होता है 2076 नव संवत। और इस दिन भगवा पताका अपने घर में, मंदिर में, अपने छत पे, अपने बालकोनी में जरूर फहराएं। ये हम लोगों के विजय का पर्व है। अगर देवी भागवत पुराण के माने तो आ, यहाँ पर आश्विन और चैत महीने में माता की पूजा करने से और माता का व्रत रखने से मनुष्य पर देवी दुर्गा का आशीर्वाद पूरे साल बना रहता है, मनुष्य का कल्याण होता है। आज हम आपको ऐसी विधि बताएंगे जिसे करके आप अपने ऊपर माता रानी की विशेष कृपा पा सकते हैं। और यह बात तो सबको ही पता है कि नवरात्र के दिन में की गई पूजा पाठ, व्रत, टोने टोटके सभी फलदायी होते हैं। आप टोने टोटके कीजिएगा तो अच्छी चीज़ों के लिए, बुरे चीज़ों के लिए मत कीजिएगा। आज हम आपको बताएंगे कि एक रुपये का सिक्का का एक ऐसा उपाय, आप चाहें तो एक रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, ग्यारह रुपया, इक्कीस रुपया का भी ये उपाय कर सकते हैं, लेकिन बेहतर होगा एक रुपये का एक ही सिक्का लें। ये आप Navratri में किसी भी एक दिन कीजिएगा, माता रानी की विशेष कृपा आप पर बनी रहेगी। यह हम बिल्कुल नहीं बोल रहे कि इस उपाय को करते ही आप रातों रात पैसों वाले बन जाएंगे, अमीर हो जाएंगे, नहीं। इसको करने से अगर आप सच्ची श्रद्धा से करते हैं तो आप पर माता रानी का आशीर्वाद बना रहेगा और आपकी किस्मत में भी परिवर्तन आ जाएगा, यानी आप उन्नति करते चले जाएंगे। तो दस ये जो एक रुपये का सिक्का है, इसका क्या टोटका है, आइए हम आपको बतलाते हैं। Navratri में किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन महाअष्टमी है शुक्रवार के दिन, इस दिन करते हैं तो विशेष फायदे होंगे। एक सिक्का लेना है और एक इलायची, हरी इलायची छोटी वाली जो होती है उसे लेनी है। लेकर अपने सर से सात बार उतार लें।
बाएं हाथ में लेकर उल्टा यानी एंटी क्लॉकवाइज उतारना है और फिर तकिए के नीचे रख के सो जाएं। सुबह उठकर किसी सुनसान स्थान में ले जाकर उसे वहाँ पे गाड़ दें या पीपल के नीचे गाड़ दें और बिना पीछे मुड़े घर चले आएं। ऐसा करने से सारी बुरी बला चली जाएगी और घर में खुशियाँ आ जाएंगी। आप चाहें तो इन Navratri के नौ दिनों में किसी भी एक दिन किन्नर से एक रुपया लें और वो सिक्का हमेशा अपने पास रखें। ये आपके घर में बरकत देगी, धन की कमी तो कभी नहीं होगी। तो ये छोटा सा उपाय आप करके देखें, आपको मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता। हाँ, श्रद्धा भक्ति रखिएगा, अनबने ढंग से मत कीजिएगा। भगवान हमेशा श्रद्धा देखते हैं, भगवान श्रद्धा के भूखे हैं। तो इन उपायों को करके आप अपने जीवन में चमत्कार देखिए। हम फिर मिलेंगे आपसे किसी अन्य टॉपिक के साथ। धन्यवाद।